नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. आज हम लोग पुनः इस वीडियो के माध्यम से एक नई वैकेंसी के साथ उपस्थित हैं और वह है इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी कि खुफिया विभाग के अंतर्गत। भारत सरकार इंटेलिजेंस ब्यूरो भर्ती के तहत कुल 1671 पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन यानी कि अधिसूचना जारी कर चुकी है, जिसमें दो पद हैं, एक है सेक्रेटरी असिस्टेंट एक्सक्लूटिव और दूसरा है MTS multitasking staff general. तो सबसे पहले हम लोग यहाँ से समझ लेते हैं संक्षेप में कि आईबी अर्थात इंटेलिजेंस ब्यूरो क्या है। तो इंटेलिजेंस ब्यूरो भारत की आंतरिक खुफिया एजेंसी होती है और यह दुनिया की सबसे पुरानी एजेंसी मानी जाती है। इसे उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में गृह मंत्रालय के अधीन केंद्रीय खुफिया ब्यूरो के रूप में पुनर्निर्मित किया गया है और इसकी स्थापना, इंटेलिजेंस ब्यूरो की स्थापना अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में की गई और इसका मुख्यालय नई दिल्ली है। तो इस वैकेंसी से रिलेटेड क्या महत्वपूर्ण उस नोटिफिकेशन में आवश्यक जानकारी प्रदान की गई है कैंडिडेट्स के लिए, तो इसमें हम लोग समझ लेंगे कि पात्रता क्या है, उम्र सीमा क्या है, उसके बाद एग्जामिनेशन फ़ी इत्यादि महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करने के लिए हम लोग बोर्ड की सहायता लेते हैं। भारत सरकार खुफिया विभाग भर्ती 2022 है। खुफिया विभाग को आईबी यानी कि इंटेलिजेंस ब्यूरो भी कहा जाता है। इसमें पद हम लोग इसकी चर्चा तो किए ही है, सुरक्षा सहायक जिसे सेक्रेटरी असिस्टेंट कार्यकारी यानी एक्सक्लूटिव, और दूसरा है एमटीएस मल्टीटास्किंग सामान्य यानी कि एमटीएस जनरल। कुल पद है सोलह सौ इकहत्तर। आवेदन इस प्रकार से है, ऑनलाइन आवेदन होगा पाँच ग्यारह दो हज़ार बाईस से प्रारंभ होकर के पच्चीस ग्यारह दो हज़ार बाईस तक यह आवेदन तिथि रखी गई है। शुल्क इस प्रकार से है, तो शुल्क में एक एग्जामिनेशन फ़ी और एक रिक्रूटमेंट प्रोसेसिंग चार्ज रखा गया। तो एग्जामिनेशन फ़ी के रूप में पचास रुपया और रिक्रूटमेंट प्रोसेसिंग चार्जिंग में साढ़े चार सौ रुपया, चार सौ पचास रुपया है। तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस सामान्य, उसके बाद पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग और आर्थिक रूप से कमज़ोर व्यक्ति के लिए एग्जामिनेशन फ़ी पचास रुपया और प्लस में इसमें होगा चार सौ पचास रुपया रिक्रूटमेंट प्रोसेसिंग चार्जर। तो दोनों मिला करके पाँच सौ रुपया जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए लगेगा। उसके बाद जनरल फीमेल यानी कि जनरल में जो महिला कैंडिडेट है और अन्य महिलाएं, उसके बाद एससी एसटी, इसमें एग्जामिनेशन फीस शून्य रुपया लगेगा और लेकिन प्लस में रिक्रूटमेंट प्रोसेसिंग चार्जेस साढ़े चार सौ रुपया लगेगा। तो दोनों मिला करके साढ़े चार सौ रुपया जनरल फीमेल और अन्य महिलाएं के लिए, एससी एसटी के लिए साढ़े चार सौ रुपया एग्जामिनेशन फ़ी है। उसके बाद एज लिमिटेशन, एज की बात कर लेते हैं।
न्यूनतम 18 वर्ष है और इस एज की गणना 25 ग्यारह 2022 से की जाएगी, यानी 25 ग्यारह 2022 को यदि आपका न्यूनतम मिनिमम एज 18 वर्ष हो जाता है तो आप इसमें फॉर्म भर सकते हैं, यानी कि ऑनलाइन कर सकते हैं। अधिकतम की बात कर लेते हैं, 25 वर्ष है और यह 25 वर्ष एमटीएस यानी कि मल्टीटास्किंग स्टाफ जनरल के लिए रखा गया है मैक्सिमम। उसके बाद 27 वर्ष यह है सेक्रेटरी असिस्टेंट एक्सक्लूटिव के लिए 27 वर्ष मैक्सिमम रखा गया है। छूट के बारे में आप समझ ही रहे हैं, एससी एसटी के लिए 5 साल का और ओबीसी के लिए 3 साल का छूट निर्धारित है। उसके बाद पे स्केल की चर्चा कर लेते हैं। एमटीएस जनरल के लिए 18,000 से प्रारंभ होकर के 56,900, उसके बाद इसमें अदर इसमें पे जुटेगा। तो इस प्रकार से अदर जुटने के बाद यह 30,000 से पे स्केल प्रारंभ होगा एमटीएस जनरल के लिए और इस पद के लिए। उसके बाद सेक्रेटरी असिस्टेंट एक्सक्लूटिव के लिए 21,700 से प्रारंभ होकर के 69,100, और इसमें अदर भी यदि ऐड किया जाएगा तो यह 32 या 35,000 के लमसम आपका स्टार्टिंग मिलेगा सेक्रेटरी असिस्टेंट यानी कि सुरक्षा सहायक के लिए। इसके बाद हम लोग आगे कुछ समझ लेते हैं कि इसकी रिक्ति विवरण और पात्रता किस प्रकार से है। तो समझ चुके हैं हम लोग कि कुल पद 1671 है। तो 1671 पद में किस प्रकार से दो पदों में विभाजित किया गया है और जनरल, ईबीसी, एससी, एसटी इत्यादि के लिए हम लोग यहाँ पे समझते हैं। सेक्रेटरी असिस्टेंट एक्सक्लूटिव के लिए कुल 1671 में 1521 पद है। यूआर के लिए इसमें डिवाइड किया गया 1500 के इसमें 755, ईडब्ल्यूएस के लिए एक सौ बावन, ईबीसी के लिए 271, एससी के लिए 240 और एसटी के लिए 103 पद है। उसके बाद मल्टीटास्किंग स्टाफ जनरल के लिए 150 पद है। तो 150 में अड़सठ यूआर है, सामान्य है, 15 ईडब्ल्यूएस है, 35 ईबीसी है और 16 एससी है, उसके बाद 150 एसटी है। तो यह तो हो गई रिक्ति विवरण। उसके बाद योग्यता अर्थात एबिलिटी की बात कर लेते हैं। तो दोनों पोस्ट के लिए, चाहे वह सुरक्षा सहायक हो या तो फिर एमटीएस मल्टीटास्किंग स्टाफ हो, तो दोनों के लिए टेंथ क्लास पास होनी चाहिए, यानी कि मैट्रिक पास है या तो फिर इसके इक्विवेलेंट जो है मैट्रिक के इक्विवेलेंट वह भी इसमें एबल है और भारत के किसी भी बोर्ड से आप मैट्रिक पास हैं तो इसके लिए पात्र हैं। उसके बाद दूसरा स्थान पे है डोमिसाइल सर्टिफिकेट लगेगा आपका, यानी कि जिस स्टेट में आपके अस्थायी निवासी हैं, जिस स्टेट में आप अस्थायी रूप से रह रहे हैं वहीं से आपका डोमिसाइल बनेगा और उसी स्टेट में जो वैकेंसी आई है वहीं पे आप भर सकते हैं।
उसके बाद तीसरा में है कि क्षेत्रीय भाषा का ज्ञान होना चाहिए। यदि आप बिहार के अस्थायी निवासी हैं तो वहाँ का डोमिसाइल बनेगा और आपको क्षेत्रीय भाषा हिंदी का ज्ञान तो होना ही चाहिए और है भी। यदि आप बंगाल से बिलोंग करते हो तो वहाँ का आपका डोमिसाइल बनेगा और वहाँ का जो बंगाली क्षेत्रीय भाषा है वह जानकारी होनी चाहिए। उसके बाद आगे है परीक्षा प्रारूप, परीक्षा पैटर्न हम लोग समझ लेते हैं। तो यह तीन स्तरों से परीक्षा संपन्न कराई जाएगी, यानी कि फर्स्ट स्तर में, टीयर फर्स्ट में ऑनलाइन परीक्षा होगी और यह वस्तुनिष्ठ प्रश्न होगा। तो ऑनलाइन परीक्षा में यहाँ पे वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की संख्या 100 होगी, जिसमें निगेटिव मार्किंग की भी चर्चा की गई है, जिस एक बटे चार यानी कि वन फोर्थ निगेटिव मार्किंग है। ध्यान रहे कि चार प्रश्न के गलत होने पे एक आपका जो सही आंसर है वह कट जाएगा। वन बाय फोर्थ का यही मीनिंग हुआ। उसके बाद कुल प्रश्नों की संख्या 100 ही, इसकी चर्चा तो की, और इसके लिए 100 प्रश्नों के सॉल्यूशन के लिए, इस 100 प्रश्नों के जवाब देने के लिए आपको 60 मिनट का अर्थात एक घंटे का समय दिया गया है। उसके बाद इसमें पाठ्यक्रम की बात कर लें तो पाठ्यक्रम यानी कि सिलेबस जनरल अवेयरनेस से 20 प्रश्न रहेगा, फिर क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से 20 प्रश्न रहेगा, फिर न्यूमेरिकल से 20, फिर इंग्लिश से 20 और जनरल साइंस से यहाँ पे 20 प्रश्न होगा। कुल मिलाकर के इस तरह से कुल 100 प्रश्न होगा और जिसे 60 मिनट में अर्थात एक घंटे में इन प्रश्नों को जवाब देना होगा। टीयर टू यानी कि स्तर दो की चर्चा करते हैं तो इसमें ऑफलाइन एग्जामिनेशन होगी, ऑफलाइन परीक्षा होगी, बैठ करके किसी हॉल में आ, किसी परीक्षा भवन में आपको परीक्षा देनी होगी, जिसमें 500 शब्दों का क्षेत्रीय भाषा में अनुवाद करना होगा। यह 500 शब्दों का इंग्लिश में या तो जो भी शब्द हो वह दिया रहेगा आपको, लेकिन आपका जो क्षेत्रीय भाषा है, तो सपोज कीजिए कि आप बिहार के निवासी हो और आप आ, आपके लिए जो पैसेज दिया जाएगा वह इंग्लिश में दिया जाएगा और उस इंग्लिश पैसेज को 500 शब्दों में हिंदी में ट्रांसलेट करना है, हिंदी में अनुवाद करना है। उसके बाद इसमें अंक की चर्चा कर लेते हैं। 40 अंक, यह जो 500 शब्दों का ट्रांसलेशन रहेगा यह 40 अंक का होगा और घंटा एक रहेगा, यानी कि एक घंटे का समय दिया जाएगा। उसके बाद आगे है इसका स्पोकन क्षेत्रीय भाषा में। आपने बिहार के निवासी हैं तो आपको हिंदी बोलनी आती है, यदि कलकत्ता से बिलोंग करते हैं तो बंगाली आनी चाहिए, यदि तमिलनाडु से है तो तमिल आनी चाहिए, केरल से है तो केरला आनी चाहिए। यह स्पोकन आपका देखा जाएगा, क्षेत्रीय भाषा का स्पोकन होगा, यानी कि बोलचाल की भाषा आपसे ली जाएगी और यह 10 अंक का होगा जिसमें एक घंटे का समय निर्धारित किया गया है। तो यह हो गया टीयर टू। टीयर टू में ध्यान रखना है।
कि सेक्रेटरी असिस्टेंट और एक्स-, सेक्रेटरी असिस्टेंट एक्सक्लूटिव, तो यहाँ पे देखिए 40 अंक यह हो गया और 10 अंक यहाँ हो गया, 40 10 50, यानी कि सेक्रेटरी असिस्टेंट के लिए 50 अंक में से आपको 20 अंक लाना होगा। तो यह 40 और 10 50 अंक में 20 अंक लाना होगा, तभी आप क्वालिफाई करेंगे टीयर 3 के लिए। उसी प्रकार से मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए 40 में से, इसमें जो स्पोकन क्षेत्रीय भाषा है तो 40 में से आपको 16 अंक यहाँ पे लाना है। तो 40 कहने का अर्थ हो गया कि सिर्फ 500 शब्दों में क्षेत्रीय भाषा में अनुवाद होगा, जो कि 40 अंक है। तो इसी 40 में से 16 अंक क्वालिफाई होने के लिए, और वह क्वालिफाई आपको टीयर 3 में पहुंचाएगा। अब स्तर 3 यानी कि टीयर 3 की बात कर लेते हैं। इसमें साक्षात्कार है, इंटरव्यू है, जो कि 50 अंक का है, काफ़ी महत्व रखेगा। 1 घंटे का समय दिया जाएगा बैठ करके। इसमें हर तरह के क्रियाकलाप आपका देखा जाएगा, उठना बैठना, बात करने का तरीका, रहने का तरीका। उसके बाद आपसे कुछ प्रश्न भी पूछा जाएगा, उन प्रश्नों का जवाब आपके अनुसार से किस स्तर से आता है, सब बारीकी से साक्षात्कार यानी इंटरव्यू करने वाले देखेंगे। उसके बाद अंततः आप सफल होंगे। तो इसमें मुख्य रूप से स्तर 1 यानी कि टीयर 1 का जो मार्क्स बनेगा 100 में से, और उसके बाद स्तर 3 यानी कि टीयर 3 में जो साक्षात्कार 50 अंक का है, तो टोटल 100 प्लस 50 यानी कि 150 अंकों में आप कितना अंक प्राप्त कर पाते हैं, तो इसी के अनुसार से आपका चयन किया जाएगा, मेधा बनेगा। और यह जो टीयर 2 है यह सिर्फ क्वालिफाइंग के लिए है, यानी कि आपको टीयर 3 में पहुंचाने के लिए यह है। तो इस प्रकार से हम लोग भारत सरकार खुफिया विभाग यानी कि इंटेलिजेंस ब्यूरो भर्ती 2022 के अंतर्गत जो नोटिफिकेशन जारी की गई थी, उस नोटिफिकेशन में क्या महत्वपूर्ण बातें अंकित की गई थी, जिसे हम लोग समझने और जानने का प्रयास किए। यदि आप इस चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो यदि पसंद आया हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करेंगे। बस आज के वीडियो में इतनी ही चर्चा करेंगे। Thanks for watching, good bye.